नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का फिर से एक न्यू वीडियो में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम किलोग्राम के काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन लिए हैं और इस वीडियो के माध्यम से जो किलोग्राम का सबसे छोटा यूनिट ग्राम है ना, उसका हिसाब करना सीखेंगे। और दोस्तों इस वीडियो को देखने के बाद इस तरह के किसी भी क्वेश्चन को आप काफ़ी आसानी से और बिल्कुल ही आसान तरीके से सॉल्व कर सकेंगे। तो देखिए हमारा क्वेश्चन दिया क्या है, क्वेश्चन दिया है 40 केजी। देखिए के से होता है किलो, जिससे होता है ग्राम, जिसको शॉर्ट में केजी लिखा जाता है और फुल फॉर्म होता है किलोग्राम। यानी 40 किलोग्राम आम का मूल्य 2400 रुपये यानी 2400 रुपये है, तो 200 ग्राम का मूल्य ज्ञात करें। दोस्तों 40 किलोग्राम का मूल्य दिया है, 200 ग्राम का मूल्य क्या होगा यही हमको ज्ञात करना है। यानी केजी में मूल्य दिया है, ग्राम में मूल्य क्या होगा हमको पता करना है। कैसे करेंगे, काफ़ी आसान है। देखिए लिखेंगे यहाँ पर solution according to the question, यानी क्वेश्चन के अनुसार। अब देखिए सबसे पहले जो क्वेश्चन में दिया रहता है ना, उसी को सॉल्यूशन में सबसे पहले लिखते हैं। क्या दिया है, 40 केजी का मूल्य 2400 रुपये। तो लिखेंगे यहाँ पर 40 केजी जो आम का मूल्य है कितना दिया है, 2400 रुपये ये हमारे क्वेश्चन में दिया गया है। हमको ध्यान में क्या रखना है कि 200 ग्राम का मूल्य हमको निकालना है। कैसे निकालेंगे, यहाँ पर तो 40 केजी का दिया है। तो सबसे पहला काम कि हम यहाँ से किसी भी तरह से 1 केजी का मूल्य निकालेंगे। अगर 1 केजी का निकल जाएगा तब हम उसको ग्राम में कन्वर्ट करेंगे और ग्राम में कन्वर्ट करने के बाद तब हम 200 ग्राम का मूल्य निकालने का प्रयास करेंगे। तो चलिए सबसे पहले हमको यहाँ से 1 केजी का निकालना है। तो देखिए करेंगे क्या, यहाँ पर 40 केजी का मूल्य 1 केजी का निकालना है ना, तो जहाँ पर है 40, यहाँ पर डायरेक्ट कर देंगे 1 केजी। अब देखिए बराबर के राइट में पहले से क्या है, 2400 है, तो 2400 रुपये है तो रुपये। अब देखिए मैंने क्या किया है, 40 जगह पर 1 कर दिया है। तो ये जो 40 है ना बराबर के लेफ्ट साइड में है और 40 और केजी के बीच में यहाँ पर कोई भी चिन्ह नहीं, तो गुना का चिन्ह छिपा है। और जब कोई भी संख्या बराबर के लेफ्ट में गुना में हो, इसको बराबर के राइट में लाएंगे तो भागा में यानी इसके बाटा में यहाँ पर लग जाएगा, समझ रहे हैं ना। अब देखिए एक जीरो से एक जीरो कट गया, 4 से कटेगा 24, 6 बार में ये जीरो यहाँ पर उतर जाएगा, यानी 60 का गुना करेंगे 4 में तो 60 चौके हो जाएगा 240। यानी देखिए हमारा 1 के जी आम का मूल्य निकल गया कितना रुपए, 60 रुपये। लेकिन हमको निकालना क्या है, हमको निकालना है 200 ग्राम का मूल्य। कैसे निकालेंगे तो ध्यान दीजिएगा, आपको पता होगा या नहीं पता है तो जान लीजिए। अगर 1 केजी को हम ग्राम में कन्वर्ट करेंगे, चूँकि ग्राम का मूल्य निकालना है। अब देखिए 1 केजी में जो है ना हमारा एक हज़ार ग्राम होता है। क्या होता है? 1 kg के बराबर एक हज़ार ग्राम होता है। ये आपको ध्यान रखना है और याद कर लेना है। अब देखिए बराबर के राइट में साठ रुपये है तो ये ज्यों का त्यों रहेगा। चूँकि मैं रुपए को चेंज नहीं करूँगा, सिर्फ केजी को ग्राम में कन्वर्ट किया है ना कि रुपए को पैसा में, तो ये तो ज्यों का त्यों ही रहेगा। देखिए हमको 200 ग्राम का मूल्य निकालना है और यहाँ पर 1000 ग्राम का मूल्य दिया है। कैसे निकालेंगे? तो देखिए करना क्या होगा, अगर आप यहाँ से किसी भी तरह से 100 ग्राम का मूल्य निकाल पाते हैं ना, तो 200 ग्राम का मूल्य निकालना काफ़ी आसान हो जाएगा। तो देखिए 100 ग्राम का भी मूल्य निकालना काफ़ी आसान है। करना क्या होगा, देखिए बराबर के लेफ्ट साइड में अगर ये वाला एक जीरो कम कर दे तो हमारा 100 ग्राम का मूल्य निकल जाएगा। तो देखिए चलिए कम कर देते हैं, बराबर के लेफ्ट में एक जीरो काटेंगे और इसका इफेक्ट बराबर के राइट में क्या पड़ेगा कि एक जीरो कट जाएगा। इन बराबर में संख्याएं कटता है, चूँकि बराबर मतलब होता है बाटा, और बाटा में संख्याएं कटता है तो बराबर में भी कटेगा। यानी हमारा यहाँ पर कटने के बाद 100 ग्राम का मूल्य छः रुपये निकल कर आ गया। समझ रहे हैं ना, 100 ग्राम का मूल्य छः रुपये। अब देखिए हमको 200 ग्राम का मूल्य निकालना है तो हम क्या करेंगे, सिर्फ 200 ग्राम में जो पहला लीटर 2 है ना, उसी 2 से
100 ग्राम में और 100 ग्राम के मूल्य में दोनों तरफ हमको 2 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, क्योंकि हमको 200 ग्राम का मूल्य निकालना है। अब देखिए यहाँ पर 100 है तो 100 क्रॉस टू करेंगे, ग्राम है तो ग्राम, और यहाँ पर छः रुपये है तो छः में हम दो से गुना करेंगे और रुपये है तो रुपये का सिंबल।
अब देखिए 100 का मल्टीप्लाई 2 में तो ये हो जाएगा आपका 200 ग्राम, और 6 का मल्टीप्लाई 2 में तो ये हो जाएगा 12, और रुपये है तो रुपये। इन 200 ग्राम का मूल्य 12 रुपये, और यही हो गया इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर। और इसी तरीका से आप इस तरह के किसी भी क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। तो दोस्तों आई होप कि इस वीडियो के माध्यम से जो भी मैंने इस तरह का प्रोसेस बताया है आपको समझ में आ गया होगा और आप इस टाइप के किसी भी क्वेश्चन को इस प्रोसेस के द्वारा सॉल्व कर लेंगे। 40 केजी का मूल्य दिया था, 200 ग्राम का मूल्य हमने काफ़ी आसानी से निकाल लिया है। आई होप कि आपको पूरा प्रोसेस समझ में आ गया होगा। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर पहली बार हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।